नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मध्य प्रदेश के भोपाल, इंदौर में लगा लॉकडाउन। कोरोना वायरस संक्रमण के बढ़ते प्रकरणों को देखते हुए मध्य प्रदेश के तीन शहरों इंदौर, भोपाल एवं जबलपुर में शनिवार रात्रि 10 बजे से सोमवार सुबह 6 बजे तक लॉकडाउन रहेगा। इसके अलावा प्रदेश के भोपाल, इंदौर एवं जबलपुर नगरों में आगामी 31 मार्च तक स्कूल एवं कॉलेज बंद रहेंगे। बता दें, मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग के एक अधिकारी ने बताया कि लॉकडाउन के दौरान आवश्यक सेवाएँ तथा उद्योग चालू रहेंगे। मौसम विज्ञान विभाग के वैज्ञानिकों के अनुसार 20 मार्च को झारखंड के कई जिलों में मेघ गर्जन के साथ वज्रपात हो सकती है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो रांची, खूंटी, गुमला, लोहरदगा, पलामू, गढ़वा, लातेहार, चतरा, कोडरमा, बोकारो, हजारीबाग और रामगढ़ में मेघ गर्जन के साथ वज्रपात की आशंका है। मौसम विभाग ने इसे लेकर येलो अलर्ट भी जारी किया है। बता दें, मौसम विभाग की माने तो 20 मार्च से 25 मार्च के बीच राजधानी रांची का अधिकतम तापमान सामान्य से अधिक रहने की संभावना है। पारा शिक्षकों की मांग पूरी नहीं हुई तो 16 अप्रैल को मुख्यमंत्री आवास घेराव। पारा शिक्षकों का विधानसभा घेराव शुक्रवार को पाँचवें दिन भी जारी रहा। बता दें, अंतिम दिन गुमला, दुमका, साहिबगंज, बोकारो और जामताड़ा ज़िले के लगभग सात हज़ार पारा शिक्षकों ने सरकार को चुनावी वादा याद दिलाया। अब सोमवार को सभी पैंसठ हज़ार पारा शिक्षक बैच बिल्ला लगाकर काम करेंगे। ऐसा वे स्कूल के बाहर भी करेंगे। बता दें, एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा ने घोषणा की है कि बजट सत्र तक पारा शिक्षकों की समस्याओं का निदान नहीं हुआ तो 16 अप्रैल को मुख्यमंत्री आवास का घेराव किया जाएगा। टीकाकरण अभियान की मॉनिटरिंग के लिए जिलावार टीम गठित। राज्य भर में पंचायत स्तर पर बुज़ुर्गों और बीमारों के टीकाकरण को लेकर शनिवार से विशेष अभियान शुरू होगा। बता दें, यह छह दिनों का अभियान तीन चरणों में चलेगा। अभियान की मॉनिटरिंग के लिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अभियान निदेशक रविशंकर शुक्ला ने हर जिला के लिए तीन सदस्यीय टीम का गठन किया है। साथ ही सभी जिलों के संबंधित पदाधिकारियों व एनएचएम के परामर्शी को टीम का विस्तृत विवरण भेजते हुए अभियान के सफल संचालन का निर्देश दिया। झारखंड के 18,000 होमगार्ड 10 दिन से आंदोलन पर। झारखंड में गृह रक्षा वाहिनी यानी होमगार्ड के जवान 8 मार्च से आंदोलन पर हैं। बता दें, चरणबद्ध तरीके से आंदोलन कर रहे होमगार्ड के जवान इन दिनों रांची में विधानसभा के समक्ष धरना प्रदर्शन कर मुख्यमंत्री Hemant Soren को 2019 के चुनावी वादे को याद दिला रहे हैं। झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष के तौर पर हर चुनावी सभा में Hemant Soren ने होमगार्ड के जवान को बिहार की तर्ज पर सुविधाएँ देने का वादा किया था। अब वे राज्य के मुख्यमंत्री हैं तो होमगार्ड के जवान उनसे चुनावी वादा पूरा करने को कह रहे हैं।
बीजेपी विधायक ने झारखंड विधानसभा में उठाया मास्क न पहनने का मुद्दा। झारखंड में कोरोना वायरस संक्रमण की रोकथाम को लेकर 18 मार्च 2021 से पूरे ज़िले में मास्क चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। बता दें, इस दौरान बिना मास्क पहनने लोगों से जुर्माना भी वसूला जा रहा है। इसी मामले को बीजेपी विधायक सीपी सिंह ने झारखंड विधानसभा के बजट सत्र में इस मुद्दे को उठाया। उसने सत्ता पक्ष के कई विधायकों पर निशाना साधते हुए बिना मास्क पहने सदन आए मंत्री और विधायक से भी जुर्माना वसूलने की मांग की। रांची में महिलाओं के लिए शुरू हुई पिंक सिटी बस सेवा। झारखंड की राजधानी रांची में महिलाओं के लिए पिंक सिटी बस सेवा शुरू की गई है। बता दें, रांची नगर निगम की ओर से इसकी शुरुआत की गई। शुक्रवार को mayor Asha Lakra, deputy mayor Sanjeev Vijayvargiya एवं नगर आयुक्त मुकेश कुमार ने इस सेवा का उद्घाटन किया। बता दें, पिंक सिटी बसों में महिला स्टाफ पिंक ड्रेस में होगी, इसमें सिर्फ़ महिला सफ़र कर सकेंगी। सौ यूनिट बिजली बिल माफ़ पर सरकार लेने जा रही बड़ा फैसला। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने शुक्रवार को सदन में कहा कि 100 यूनिट तक बिजली बिल माफ़ करने की कार्रवाई शीघ्र पूरी कर ली जाएगी। इसे लेकर ऊर्जा विभाग से रिपोर्ट मांगी गई है। मुख्यमंत्री ने कहा कि बिजली बिल की समस्या उनके संज्ञान में भी है। आम लोगों के हित में उन्हें राहत देने का निर्णय सरकार शीघ्र लेगी। आरक्षण पर बड़ा फैसला। सरकार आरक्षण पर बड़ा फैसला लेने जा रही है। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने शुक्रवार को विधानसभा में आरक्षण से जुड़ी बड़ी घोषणा की। उन्होंने कहा कि राज्य में 50 फ़ीसद से अधिक आरक्षण बढ़ाने के लिए राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट में पक्ष रखेगी। मालूम हो कि सर्वोच्च न्यायालय ने सभी राज्यों से आरक्षण की सीमा बढ़ाने पर उनका पक्ष मांगा है। इसको लेकर राज्य में आरक्षण की सीमा 50 फ़ीसद से अधिक बढ़ाने पर मुख्यमंत्री ने सदन में यह अहम घोषणा की। झारखंड में 105 नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से उनचालीस, पूर्वी सिंहभूम चौबीस, धनबाद छः, बोकारो दस, रामगढ़ आठ, हजारीबाग तीन, गुमला तीन, खूंटी एक, गोड्डा पाँच, सिमडेगा दो, लातेहार एक, साहिबगंज दो, पाकुड़ से एक मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख इक्कीस हज़ार पचपन है, वहीं एक लाख उन्नीस हज़ार तीन सौ सात लोग स्वस्थ हुए और एक हज़ार पंचानवे की मृत्यु हो गई। भारत में चालीस हज़ार नौ सौ छः नए केस मिले हैं। भारत में एक लाख उनसठ हज़ार पाँच सौ चौरानवे की मृत्यु हुई और कुल एक्टिव केस दो लाख पचासी हज़ार चार सौ उनचास है। बता दें, झारखंड में कुल एक्टिव केस छः सौ तिरपन है। डॉक्टर, नर्स, हेल्थ वर्कर्स को एक माह की एक्स्ट्रा सैलरी। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने फिर से बड़ा फैसला किया है। बता दें, कोरोना संक्रमण काल में अपनी जान जोखिम में डालकर लोगों की सेवा करने वाले चिकित्सकों और स्वास्थ्य कर्मियों को राज्य सरकार एक माह का अतिरिक्त वेतन देगी। बता दें, झारखंड विधानसभा में शुक्रवार को स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने अमर बाउरी के सवाल के जवाब में सदन को यह भरोसा दिलाया है।
हमारा काम देखकर भाजपा को पेट दर्द, Hemant Soren. झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने एक बार फिर पूर्व की भाजपा नीत रघुवर सरकार पर निशाना साधा है। सीएम ने कहा कि पिछली सरकार ने उद्योगों के विकास के नाम पर राज्य में जमीन की लूट मचाई थी, जिसकी समीक्षा की जा रही है। अब जनता इसका शीघ्र पिंडदान भी करेगी। उन्होंने कहा कि दवा घोटाले के आरोपी स्वास्थ्य से जुड़े मसलों पर चर्चा कर रहे हैं। इसी तरह कृषि पर वे लोग चर्चा कर रहे हैं जो खुद ही डोभा घोटाले के आरोपी हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि भाजपा की सरकार ने राज्य को बद से बदतर कर लहुआ लोहान कर दिया है। आज भाजपा चुनाव समिति की बैठक। मधुपुर उपचुनाव को लेकर भाजपा प्रदेश चुनाव समिति की बैठक शनिवार को बुलाई गई है। बता दें, प्रदेश मुख्यालय में होने वाली बैठक में प्रत्याशी के चयन पर मंथन होगा। भाजपा की कोशिश होगी कि सहयोगी आजसू को विश्वास में लेते हुए मधुपुर में प्रत्याशी उतारा जाए। संभावित प्रत्याशियों की बात करें तो पूर्व मंत्री राज परिवार का नाम आगे चल रहा है। स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार मंत्री। राज्य सरकार ने स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार के प्रति अपनी जवाबदेही को स्वीकारते हुए इससे जुड़ी आधारभूत संरचना को दुरुस्त करने का भरोसा सदन को दिलाया है। बता दें, शुक्रवार को झारखंड विधानसभा में स्वास्थ्य विभाग से जुड़े सवालों के जवाब के दौरान स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने इस दिशा में सरकार के स्तर से किए जा रहे प्रयासों की जानकारी दी। उन्होंने विशेष तौर पर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र व सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र को मजबूत बनाने की दिशा में किए जा रहे प्रयासों की जानकारी सदन से साझा की। बता दें, बाघमारा के विधायक ढोलू महतो ने धनबाद के तरगा में दो वर्षों से बंद पड़े सीएचसी के निर्माण का मामला उठाया। नेतरहाट विद्यालय प्रवेश परीक्षा का परिणाम जारी। राज्य के सबसे प्रतिष्ठित सरकारी विद्यालय नेतरहाट आवासीय विद्यालय लातेहार में कक्षा छः में नामांकन के लिए आयोजित प्रवेश परीक्षा 2020-21 का परिणाम जारी कर दिया गया है। बता दें, यह प्रवेश परीक्षा पिछले वर्ष 5 दिसंबर को जिला मुख्यालय में आयोजित की गई थी। कक्षा छः में कुल 100 सीटों पर दाखिला के लिए यह प्रवेश परीक्षा आयोजन की गई थी। एचईसी की समस्याओं को लेकर केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर से मिला प्रतिनिधिमंडल। प्रकाश जावड़ेकर से शुक्रवार को उनके आवास पर रांची के सांसद संजय सेठ, झारखंड प्रदेश के संगठन मंत्री ब्रिजेश कुमार, एचईसी मजदूर संघ के अध्यक्ष जीतू लोहरा, महामंत्री रामाशंकर प्रसाद ने मुलाकात की। बता दें, मुलाकात में संजय सेठ ने एचईसी की विभिन्न समस्याओं पर चर्चा की। इसके साथ ही अध्यक्ष जीतू लोहरा एवं महामंत्री रामाशंकर प्रसाद ने एचईसी के कर्मियों की मांग पर चर्चा की। इसके साथ ही उन्होंने प्रकाश जावड़ेकर को ज्ञापन सौंपा, जिसमें एचईसी को परमाणु ऊर्जा में विलय करने को लेकर बात रखी गई।
नाबालिग से सामूहिक दुष्कर्म के तीन दोषियों को मिली आजीवन कारावास। पोक्सो कम चिल्ड्रेंस की विशेष कोर्ट ने सुखदेव नगर इलाके में 16 वर्षीय किशोरी से सामूहिक दुष्कर्म के तीनों दोषियों को आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। बता दें, दोषियों को आईपीसी की धारा तीन सौ छिहत्तर डीए में आजीवन कारावास के साथ बयालीस हजार रुपये जुर्माना भी देना होगा, जिसका भुगतान नहीं करने पर 25 माह की अतिरिक्त सजा काटनी होगी। रांची में एसआई पर फायरिंग के बाद 12 घंटे में गिरफ्तारी। रांची के चुटिया इलाके के मुकचुंद टोली में दरोगा सुभाष लकड़ा पर हुई गोलीबारी करने वाले दो अपराधियों को पुलिस ने 12 घंटे के भीतर दबोच लिया है। बता दें, दरोगा को गोली मारने के बाद अपराधी हजारीबाग की तरफ भाग गए थे, लेकिन पुलिस ने उन्हें हजारीबाग से धर दबोचा है। बता दें, गिरफ्तार अपराधियों के पास से घटना में इस्तेमाल की गई पिस्टल और स्कूटी भी बरामद कर लिया गया है। स्कूली शिक्षा सचिव के खिलाफ चलेगा अवमाननावाद कोर्ट। झारखंड हाई कोर्ट ने आदेश का अनुपालन नहीं किए जाने पर कड़ी नाराजगी जताई है और स्कूली शिक्षा सचिव के खिलाफ अवमानना चलाने का आदेश दिया है। इस दौरान अदालत ने सचिव की ओर से दाखिल शो काज को खारिज कर दिया और कहा कि उनके खिलाफ अवमानना की प्रक्रिया चलेगी। बता दें, अदालत ने 26 मार्च को महाधिवक्ता कार्यालय से ऑनलाइन हाजिर होने का निर्देश दिया है। चुनाव के लिए झारखंड पुलिस के जवान असम रवाना। पश्चिम बंगाल और असम में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए झारखंड पुलिस के जवान भेजे जा रहे हैं। बता दें, वहां 23 इको कंपनियों की तैनाती की गई। राज्य पुलिस के जवानों को भेजने के लिए पुलिस एसोसिएशन की मांग पर आरक्षित श्रेणी का बर्थ उपलब्ध करवाया गया। झारखंड पुलिस में एसोसिएशन की तरफ से मांग की गई थी, जिसे मान लिया गया। बता दें, झारखंड के डीजीपी नीरज सिन्हा की पहल पर असम में होने वाले विधानसभा चुनाव में जवानों को स्लीपर बोगी में भेजा गया। मॉब लिंचिंग की घटनाओं पर रोकथाम के लिए जागरूकता अभियान। रांची पुलिस मॉब लिंचिंग की घटनाओं की रोकथाम के लिए जागरूकता अभियान चलाएगी। इसकी कवायद शुरू कर दी गई है। बता दें, रांची एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा के निर्देश पर ग्रामीण एसपी नौशाद आलम ने ग्रामीण इलाकों के थानेदारों को इसकी रोकथाम के लिए कदम उठाने के लिए कहा। इसके साथ ही संबंधित इलाके में मुखिया, सरपंच, समाज के लोगों के साथ बैठक करने एवं मॉब लिंचिंग की कोई भी घटना भविष्य में नहीं होने देने को लेकर चर्चा करने का निर्देश दिया। टैक्स माफ हुआ तो मासिक फीस लौटाना होगा। अभिभावक संघ झारखंड के अध्यक्ष कैलाश यादव ने राज्य सरकार के मंत्री रामेश्वर उरांव द्वारा निजी स्कूलों का टैक्स माफ करने के बयान पर प्रतिक्रिया व्यक्त की है। उन्होंने कहा कि कोरोना काल में भी निजी स्कूलों की कमाई होती रही। ऑनलाइन क्लास के लिए अभिभावकों को मोबाइल खरीदना पड़ा, इससे अभिभावक पर अतिरिक्त बोझ पड़ा। स्कूल में प्रति माह फीस और री एडमिशन फीस भी ली गई। ऐसे में यदि सरकार निजी स्कूलों का टैक्स माफ करती है तो उसे अभिभावकों से प्रति माह लिए गए फीस और री एडमिशन शुल्क को लौटाने का आदेश जारी करना चाहिए।
झारखंड के सभी जिलों में खुलेंगे नर्सिंग स्कूल, मंत्री। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने विधानसभा में राज्य के सभी 24 जिलों में नर्सिंग स्कूल खोलने का ऐलान किया है। बता दें, उन्होंने विधायक प्रदीप यादव के कल्प सूचित प्रश्न का जवाब देते हुए कहा कि वित्तीय वर्ष 21-22 के दौरान ही सभी जिलों में नर्सिंग स्कूल खोलने का काम शुरू कर दिया जाएगा। बता दें, विधायक प्रदीप यादव ने गोड्डा, गढ़वा, लोहरदगा, चतरा, कोडरमा, बोकारो, खूंटी और रामगढ़ ज़िले में सरकारी नर्सिंग स्कूल संचालित नहीं होने और इससे छात्राओं को हो रही परेशानी का मामला उठाया। बोकारो में कोविड 19 को लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट। कोरोना के दूसरे लहर को देखते हुए बोकारो स्वास्थ्य महकमा अलर्ट मोड में आ चुका है। बता दें, civil surgeon doctor Ashok Kumar Pathak ने कहा कि कोरोना के खतरे से निपटने के लिए अब लोगों को पूरी तरह से मास्क पहनना, भीड़ भाड़ वालों इलाकों में दूरी बनाकर रहना तथा 60 साल से अधिक उम्र के लोगों को टीका लेना ज़रूरी है। इस मौके पर टीकाकरण के नोडल पदाधिकारी डॉक्टर एनपी सिंह, अनुमंडल अस्पताल के उपाधीक्षक डॉक्टर रेणु भारतीय भी मौजूद रही। बाबा बैद्यनाथ को यूके करेंसी का चढ़ावा। देवघर के बाबा बैद्यनाथ को श्रद्धालु रुपए के साथ विदेशी रुपए भी दान देते हैं। बता दें, शुक्रवार को मंदिर परिसर में लगे विभिन्न विकास कोष यानी दान पेटी खुलने पर यूके करेंसी का चढ़ावा बाबा भोलेनाथ को चढ़ा है। साथ ही लाखों में रुपए भी चढ़े हैं। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना।